गुट मरिंग इस्टुडेंट्स हाँ आयोग यू और फाइन देशे हमने लास्ट लेक्चर में बढ़ा था चिप्टर फॉर्स्ट हूं वी लूदिस एसी आजका हमारा सेकंड चिप्टर है अल टूगेदर सो लेस्ट आवर फस्ट सोरी सेकंड चिप्टर स initially उतल वी जूज एरवाटर एंबबूडृट हम पानी हवाय और खाने का उप्योग करते हिं ने यूज करते हैं सम्टाइब्सी इटन्यूग मीश्ञ पयिक्ट समकड़करिंग देखते कि इंका मिश्ञ ने थी lt one ते थ एंटिका अधीकर मी सू आता म। environment give us land to grow, environment हमें जबिन देती है, grow food अना जुगाने के लिए and build house और मकान बनाने के लिए Do we really do anything to maintain and pressure it? क्या हमें इनका maintain करना थी है, इनकी देखपाल करनी चीए Our country is a country with rich diversity, हमारी country में अलगल अक्सकार की बिंटाय देखने को मिलती है Our country shows diversity in religion, caste, language, sex and status हमारी country में कौन को सी बिंटाय देखने को मिलती है, religion, dharm, jati, language, sex, language and status कोई अमीर है, कोई गरीव है, कोई मुक्षलमान है, कोई हिंदु है, diversity हमारे देखने को मिलती है Also, these diversities are there even then we are provided with equal facilities हमारे देखने को मिलती है, इतनी बिंटाय देखने को मिलती है, फिर भी हमें समान facilities सुविदाय दी जाती है We should think about where these facilities are drive from, हमें सोचना चाहिए कि यह सुविदाय हमें कहां से मिलती है Here we shall discuss about facilities we are getting and how much we alert regarding them हमें यह पर discuss करेंगे कि हम इन सुविदायों को लेकर कितने alert है तो आपको एक स्टोरी दी गई है, हमें स्टोरी रिट करेंगे Once a boy named R.N. Rich M. एक बार एक R.N. नाम का लड़का M. पोचा Nobody know where he come from, मा उसे कोई नहीं जानता था कि वा कहां से आया Where will he stay, वा कहां रुपता And what will he do to get food, और वा क्या खाता All our needs are fulfilled by our parents हमारी सारी जो need आव सकता है, वो हमारे parents के दारा फूल्फिल की जाती मतलब उनकी, हमारे parents हमारी सारी आव सकता है, फूरी गड़ते But who will help this way, पर उस लड़की की मदद कौन करेगा Because he was alone, वा हां अकेला था What will happen to him, अब उसके साथ क्या गटना होगी, मतलब क्या होगा So student, next page पर आपका इहां discuss करना है कि RN कहां गया सबसे पहले खिसके गर गया, उसे क्या facilities मिली सबसे पहले उसे क्या क्या खरीदा और उसे कौन सा मित्र मिला, तो इन सबके बारे में मैं डिसकॉस का रहे है Think and say, first है आपका, where would RN first house be? RN का पहला गट कहां होगा? वही है बताना है Which facilities would RN have first? RN को सबसे पहले कौन सी सुविदा मिलेगी? Why would another boy have join RN? RN के साथ जो दूसरा लड़का था वो क्यों जोइन हुआ? But may another boy have got with him जो दूसरा लड़का था RN के साथ मतलब उसे जो मिला था अन्दाबाद में वो साथ में क्या क्या दाया था? Who will benefit due to both the boys being together? दूनों RN और उसका फ्रेंड दूनों एक साथ इखटे होंगे तो उनको किसको लाब होगा सबसे ज्यादा? दूनों और के एक साथ इखटे होंगे तो सबसे ज्यादा लाब किसे होगा? तो यह बताना है What other facilities would the friends get now? अब दोनों फ्रेंडों को कौन-कौन सी सुविदाय मिलेगी? यह हमको यह राइट डाउन करना है आपको आपकी नोर्बोक में यह question answer राइट डाउन करना है फिल next question है आपका What would they do how to get more facilities? वो सारी सुविदाय प्राप्त करने के लिए क्या-क्या करेंगे? तो वो हमें यह बताना है Where would the boys buy vegetable from? जो दोनों जोक्रेल लड़के थे आर्यान और उर्का फ्रेंड वो दोनों vegetable कहां से? वो मुबाय में खरी देंगे हमको बताना है These things of nature would have been utilized by both the friends दोनों मित्रित थे दोनों friends थे वो natural चीज़ कौनकों से use करते है वो हमें बताना है फिर नेक्टे बार्ट are the essential things required for a mental life इंसान को जीने के लिए किस-किस की ज़रत पढ़ती है यह मतलब कौन-कौन से चोटी-चोटी-चीज़ होती है जिन से उनके आसकता है पूरी हो जबती है तो हमें यहां बताना है How good this boys keep clear the area around their house यह दोनों जो मित्रित थे आरानों उसका friend वा अपने घर के आसपास अपने जो एरिया है यहां देख सकते हैं आप कोट दी है फिर यहां वेजिटेबस और यहां क्लोथ दी रहे तो फर्स्ट आपका made from wood लकडी में से बने हुए मतलब लकडी में से क्या क्या बनता है वो बताना है फिर यह wood come from tree हमें लकडी कहां से मिलती है ट्रीपड से राइट फिर आइसेल मेंटें दाटी अगर हम लकडी काटते हैं लकडी का यूज करते हैं तो हमारी हमारा क्रतबी भी बनता है कि हम उसकी रक्षा करें उसकी देख रेक करें फिर नेक्स्ट पर है आपका अब्जर्वेशन इन में से में अब्जर्वेशन करना है निरिशन करना है इन में क्या के बताएगा है इन पिक्चर में फिर नेक्स्ट आपका एक स्टोरी आपकी जहां एक गल है रूपल आमकी वह चल नहीं सकती है तो हम इस्टोरी रिविट करते हैं और यंग गल रूपल एलोंग विठोल दा अधर्व चिल्डरनी विलेज वान टू गो टू स्कूल एक छोटी सी लड़की है रूपल उसकी गांगे सारे बच्चे इस्टोरी जाते हैं तो बड़की रूपल एक पापा से का कि मुझे भी इस्टोरी जाना है जाना है तो हम इसका रिजन आगे की स्टोरी में बताएंगे कि Rupal School क्यों नहीं जा सकते रही है तो आपके question है think and send how do you go to school आप school कैसे post और किस तरीके से school post और इस सेगेंड आपको who among you does not go to school where आपके साथ या तो आपकी family member या फिर आपका neighbor कोई भी आपके school में नहीं आता है क्यों तो आपको यहां reason बताना है फिर नेश्ट आपका Rupal used to feel that she should go to school Rupal भी school जाना चाती थी study करना चाती थी but she could not but वा नहीं कर सकते थी school नहीं जा सकते थी because क्योंकि she was not like other children वा और बच्चों की तरह नहीं थी she was different वा बहुती अलग थी she could not play like other children वा जैसे सारे बच्चे इस्कूल के playground में खेलते हैं यहां रूपन नहीं कर सकते थी यहां सबसे आलग थी different थी she was willing to go to school and was very found of studying but what can be done वा अपनी जो building थी उसके तरह इस्कूल आती थी and was very found studying but what can be done उसकी बहुती इच्छा थी कि मैं भी study करूं फिर नेक्ट है आपकर do you like going to school आपको इस्कूल में जाना पसंद है तो यहां आपको बताना है what do you like in the school आपको इस्कूल में क्या क्या पसंद है फिर नेक्ट है what do you do if you cannot come to school अगर आप किसी दिन मतलब तो इस्कूल नहीं जा पारे फिर कोई भी region होगा आपको fever होगा फिर कुछ भी तो क्या करोगे अगर इस्कूल नहीं जा सकते तो आप घर पर क्या करोगे फिर रूपल had been suffering from polio in both her legs since childhood रूपल के दोनों पेरों में क्या था? polio polio की विमारी थी जिस्ते बार चल नहीं सकती थी उसके दोनों पेरों में she could not walk the answer उसको चलने भी परिशानी होती थी but once some organization डोरने थारख बील चीया बट उनको संस्ता में संस्ता की तरफ से रूपल को एक cycle भी में लिजी मतलब wheelchair some organization डोरने थारख wheelchair she come to school with the help of neighboring boy वह किसकी help से school आती थी? उनका पडोशी का लड़का था वह रूपल को लेके जाता था school में तो उसकी help से वह school पोस्ती थी wheelchair के डोरा So student, हमने रूपल की story read की थी की रूपल के से school आती है वह और बच्चों की थारा नहीं थी वह सकती क्यूंकि उसके पेर में polio बिमारी हुई थी तो हम देखते हैं वह किसकी help के त्वारा school जाएगी तो first time for do you help anybody how क्या आपने कभी किसी की मदद किये केस है तो आपको बताना है Does anyone come to school with your help क्या कभी आपकी मदद से कोई school गया है क्या आपने कभी किसी की help किये वह से school आने में उसको बिमारी हो कुछ बिया कि कुछ भी ATC तो आप उसकी किस तरह help करोगे यह आपको बताना है Who can come to school with your help only आपने किसकी मदद किये जो school आ सकता है तो आपको बताना है How do you help those children who have a fear to come to school आप उन बच्चों की केसे मदद करोगे जो बच्चे school आने से डरते हो मतलब उनको डर लगता हो कि हम आप साथ स्कूल में उनको मारेंगे फिर कोई भी punishment देंगे तो इसे बच्चों का आप डर केसे दूर करोगे फिर है everybody welcome her सबने रूपल का स्वावत किया रूपल is happy today रूपल आज बहुत खुस थी क्योंकि स्कूल में उसका first day था her parents are happy to us parents भी बहुत खुस थे teacher and students are also happy teacher और उसकी ग्लाव के सारे बच्ची भी बहुत खुस थे फिर आपका next think and say first question है आपका why whose help put Rupal reach to school रूपल किसकी मदश से school पहुची तो आपको यह बताने तो Rupal किसकी मदश से पहुची थी उनके जो पडोशी का लड़का है उसकी वज़े से school पहुचती थी फिर आपका what did Rupal see while coming to school और जब Rupal first time school में गई तो Rupal ने वाँ क्या क्या देखा तो आपको यह बताना है tip page number 18 पर आपका है Rupal study along with all the children Rupal सभी बच्चों के लाद study करती थी tells story or story थी सुनाते थे singing song और गाना भी गाते थे answer the question in the classroom और जो उनसे कोई question करता था उनके answer भी देते थे everybody help Rupal सब Rupal की मदद करते थे मतलब ग्लास में उसको किसी चीज़ से अकर तकलिफ हो या कुछ भी हो वो चल नहीं पा रही थी तो उसके ग्लास मेट थे सारी उसके help करते थे फिर आपको आप थिंकेंट से who or night have helped Rupal Rupal की मदद किस-किस ने करी थी तो या आपको बताना थे उनके ग्लास रूम में जो ग्लास में थे फिर बच्चे थे टीचर्स थे उनके पैरेंट से सब उसकी help करते थे in which work of this school does Rupal need help इसकूल में कौन-कौन से काम हो के लिए Rupal को मदद की ज़रत पड़ेगी whom do you come to school with आप इसकूल किसके साथ जाते हो तो आपको या बताना है या question answer आपको आपकी not book में write down करना है इस page number 18 sorry 19 पे आपको question answer हो या table दिए गए तो हमको read करेंगे from where does the porter brying grass for the donkey जो donkey घदा घास खाता है वो घदे के लिए कुमार घास कहा से लाता है वो आपको लिखना है who may be buying water for the porter to soak the soil कुमार जो मत्के बनाता है मत्के बनाते जाएं उसको पानी की जुरत पढ़ती है वो पानी उसे कौन लाके देता है तो donkey donkey उसकी help करेगा who would help the porter to make pot कुमार जो मत्के बनाता है तो उसके मत्के बनाने के लिए कौन उसकी मदद करता है what may be the porter required to the fire pot मत्की पकाने के लिए कौन सी चीजों के आसकता बढ़ती वो लिखना है who would sell the things required to require for eating the pot to the porter मत्लब मत्लब जो जो चीजों की जरत परती है मत्की बनाते टाइम आग में पकाने के लिए तो वह सारी चीजे कहां मिलेगी have you ever purchase support के आपने कभी मत्की खरी दी है what are the purpose is the pot useful जो मत्की आती उसका किसी लिए करते तो आपको या बताना है next topic आपका है think and guide या आपको कुछ table दीए जाए और कोई रिखती दूसरे रिखती सकते इसकाने connected होता है वेपार में बताना है various kind of professional are connected with each other सबी जो प्रोफेशनल वेवशाय वेपारी होते एक दूसरे के साथ जूड़े होते explain giving, instance, how the following things are united or connected with various professionals सारे वेपारी किस तारा से एक दूसरे से जूड़े होते अपने वेवशाय में अपने धंदे में तो या आपको बताना है पोईटर क्या करता है घड़े बनाता है मटकी बनाता है driver उनको ट्रांसफर करता है मतलब एक जगा से दूसरी जगा ले जाने में और बिजनेश में वेपारी उनको बेचता है इसी तरह आपको यह भी यह फिलप करना है कि कौन किस तरह से जूड़ा हुआ है पिर लाश्ट पेजे आपका और इसमें दिखते है इसमें एक श्टोरी आपको रीड करनी जैसे मेनी पीपर टोल हार टू प्रोवाइडेट फेसलिटी तो अज हम उनको जो जो सुवीदाय मिलती है वो सारी बहुत ही मेहनत करने के बाद हमें बार सारी सुवीदाय क्लाप्त होती है ओल वर्क्स आर इक्वल इंपोर्टेंट सभी काम मेहत्व पूर्ण होता है नो वर्क इस कॉंसरे लो और हाई कोई भी काम उचा या नीचा नहीं होता डिपेंडिंग ओन इच अदर वी ओल लाइव एजी लाइफ हमें एक दूसरे के उपर आधार कस इजी मतलब सरल भीवन जी सकते हैं आसानी से जी सकते हैं डू वी एवर थिंक अबाउट टोईल मेर वाई यह डॉंकिया पोटर और हीज हेलपर वाईल ड्रिंकिंग पूल वटर फों दा पोट हम जब माट्टी के गड़े में से पानी पीते हैं तो हमें पानी पीते टाइम कुंभार के डॉंकि की जो मज़़ूरी होती है ज़े जो मज़़ूरी करता है वह उचका वीचार करना चाहिए हमें कि इनको कितनी कटिंग मेनस करने के आता हम यह ठंडा पानी पी पार है जब अम आइस्क्रीम खाते तो हम दूर देने वाला और आइस्क्रीम बनाने वाले का विचार करते नहीं हैं वी में शवीदाय मिलती है नेचिर अप्रकातिक तरिके जो शूवीदाय मिलती है मिलती है हम उनसी विद्याओं को दूरुप्योग तो नहीं करते है न तो हमें उनका दूरुप्योग करना भी नहीं चाहिए अब इसा को यह करता है तो उसे भी रुखना चाहिए विशुट प्रोटेक्ट एंप्रेशब अवर एंवाइरोमेंट दा गीव अवल नेसेशरी ओफ योर सोरी ओफ आवल लाइप हमें उसकी सुरप्चा करनी चाहिए उसकी प्रोटेक्ट करना हमारी कामनेट इसुट वी अपर मोलेल डूटी हमारा प्रात्मिक करता वेल हमें उसका काम करते टाइम सम्मान देशा लगना चाहिए उसका कोई भी नुक्शान होना चाहिए नहीं एंवारोमेंट को हम जो भी सुविदार राप्त करते हैं तो यह स्टूडेन यह था आपका चैप्टर टू और टू वेदर आपको एक वाय वापास घर से गरीर करना है और इसके कोशेन अंतर ठिंग करके ठाइट करना है अपनी नौट बूप में राइट डाउं करना है ओके ठाइंक्यू